हरेदवार जिले में कोरुणा संक्रमितों की संख्यम में लगातार बढ़ातरी हो रही है जब कि हरेदवार में चिकचसा सुवधाओं की भारी कमी है इसे में हरिद्वार के सबसे बड़े औद्योगिक शेत्र में दवा बनाने वाली कमपनी एकम्स ड्रग्स ने अपनी एक फेक्टरी को कोविट केर सेंटर में तबदील कर दिया है एकम्स ने सिद्कुल में 500 बेट का कोविट केर सेंटर बनाया है जिसमें 120 बेट के सेंटर की आज से शुरुआत कर दी गई इस सेंटर में खासकर और द्योगिक शेत्र के उन कोरोना मरीज़ों को रखा जाएगा जिनमें कोरोना के कम लक्षन है या फिर हालत कम गंभीर है किया जा सकता है यह परियाग्त के पैस्टी है आवश्यक्ता पढ़ने पर स्कूर 240 लोगों का रहने का भी जो है क्रेट किया जा सकता है यह काफी हद तक यहां इंडस्ट्री में अगर कोई वरकर्स अगर संक्रमत पाए जाएंगे उनको तुरित इलाज करने के लिए जो है एकम्स के द्वारा बनाए गए कोविट केर सेंटर में कोरोना मरीजों के लिए जिकस्ता से लेकर हर तरह की सुविधा होगी वैसे तो यहां पर कोरोना के गंभीर मरीजों को भरती नहीं किया जाएगा मगर भरती किसी मरीज की अचानक हालत गंभीर हो जाती है तो उनके लिए जिला स्वास्ते विभाग की विशेशग्य डॉक्टरों और नर्सिंग स्टाफ की टीम भी तैनाप रहेगी और गंभीर मरीजों के लिए स्वास्ते विभाग की अनुमती से ऑक्सीजन की विवस्ता भी की गई है कमपनी ने इस कोविट केर सेंटर में दस ऑक्सीजन कंसेंट्रेटर की विवस्ता भी की है 120 बेट हम लगा चुके हैं और 130 बेट हमारे पास रेडी हैं हमारा सोचना है कि शायद उनकी जरूरत ना पड़े अधरवाइस 200 बेट यह तुरंत चालू हो सकते हैं उसमें खाने पीने का इंजाम है सुबह से लेके शाम तक का सभी अर्रेंजमेंट्स जो भी एक कोविट पेशेंट को चाहिए होते हैं और अगर उनको कोई संक्रमन हो जाता है तो उनके लिए बहुत डिफिकल्ट होता है घर पे अकेले रहके आईसोलेशन में जाना और हॉस्पिटल में बैड़िक की बिल्कुल कोई ववस्ता नहीं है तो उनको सोच ध्यान में रखते हुए हमने यह सेंटर यहाँ पे चलू किया है ऐसे कोरोना मरीजों के लिए यह कोविट केस सेंटर बेखत मददकार रहेगा निउस वर्ल इंडिया के लिए हर दो आर से इंतजार रजा की रिपोर्ट